हिंदू धर्म में सबसे ज्यादा पूजे जाने वाली माँ दुर्गा ही है। देवी माता को कई अलग अलग नामों से जाना जाता है, लेकिन कैसे हुई थी माँ दुर्गा की उत्पत्ति, किस भगवान ने दिया था कौन सा शस्त्र? सर्वशक्तिशाली माँ दुर्गा जो देवों के देव महादेव भगवान विष्णु और ब्रह्मदेव से भी ज्यादा शक्तिशाली मानी जाती हैं। माँ दुर्गा की उत्पत्ति के बारे में जानकर आप सच में चौंक जाएंगे। तो आइए जानते हैं इनके बारे में। महिषासुर से युद्ध हारने के बाद जब सभी देवता तीस लाख साल तक यहाँ वहाँ भटक रहे थे, जब उन देवताओं को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर करे तो करे क्या, क्योंकि महिषासुर को ब्रह्मदेव से वरदान प्राप्त था कि उसे सिर्फ अजन्म स्त्री ही मार सकती है, पर कोई ऐसी देवी नहीं थी जिसने जन्म ना लिया हो जो महिषासुर को मार पाए, जिस वजह से महिषासुर की प्रकोप दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा था। फिर एक बार सभी देवताओं ने सोचा कि क्यों ना हम सभी मिलकर एक ऐसी स्त्री की रचना करें जिसमें हम सभी की शक्तियां समाहित हो, सर्वशक्तिमान हो। इस प्रस्ताव पर सभी देवताओं ने रजामंदी दे दी, लेकिन महादेव ने कहा कि ऐसी स्त्री का रचना तो कर सकते हैं, लेकिन उसे संभालेगा कौन, क्योंकि उस स्त्री की शक्तियां तो हम सबसे भी अधिक रहने वाली है। और देवताओं और देवियों के पास कोई और रास्ता भी नहीं था। सभी देवताओं ने अपनी शक्तियों को एकत्रित किया और सभी की शक्तियों से उत्पन्न हुई जगत जननी माँ दुर्गा, जिनका जन्म ही युद्ध करने के लिए हुआ था। माँ दुर्गा आसमान से भी ऊंची, अठारह हाथों वाली, बहुत ही सुंदर, उतनी ही शक्तिशाली थी। माँ दुर्गा की चेहरा शिव जी की शक्ति, उनकी एनर्जी से बना हुआ था, हजारों सूर्य की जैसे चमक रहा था। दुर्गा के केस यमराज की शक्तियों से बने थे, आंखें अग्निदेव की शक्तियों से बनी थी, माँ के कान वायुदेव की शक्तियों से बने थे, माँ के नाक कुबेर देव की शक्तियों से बने थे, माँ के दांत दक्ष की शक्तियों से बने थे, माँ के ओठ कार्तिकेय के शक्तियों से बने थे, माँ दुर्गा के अठारह हाथ भगवान विष्णु जी की शक्तियों से बने थे और उन अठारह हाथों की नाखून वायुदेव की शक्तियों से बने थे। उनके विभिन्न अंग सभी देवताओं की शक्तियों से बने हुए थे और सभी देवताओं ने माँ दुर्गा को युद्ध के लिए तैयार करने के लिए अपने अपने हथियार दिए। भगवान विष्णु ने माँ दुर्गा को अपनी सुदर्शन चक्र और गदा दिया। महादेव ने माँ दुर्गा को अपनी त्रिशूल दी। अग्निदेव ने अग्नि प्रहार करने के लिए अपनी अग्नि अस्त्र दिए। वायुदेव ने अपना धनुष और वार दिए जो कभी खत्म नहीं होने वाले थे। इंद्रदेव ने कहीं पर बिजली गिराने की शक्ति दी। यमराज ने अपनी मृत्यु डंडी दिया जिससे किसी को भी मारा जा सकता है। और सूर्यदेव ने अपनी माँ दुर्गा को चमकती हुई रोशनी दिया। ऐसे ही सभी देवताओं ने माँ दुर्गा को अपनी अपनी शक्ति दिए। महिषासुर जिसे त्रिदेव भी नहीं मार पा रहे थे, माँ दुर्गा देवताओं की पूरी बात सुनी और जोर जोर से हंसने लगी कि त्रिदेव और आदि देव भी जो एक सूक्ष्म असुर को भी नहीं मार पा रहे थे, उनकी हंसने की गर्जना से महिषासुर भी कांप गया। महिषासुर ने अपने सैनिकों को इस गर्जना को पता लगाने के लिए भेजा। उसके सैनिकों ने बताया कि एक बेहद ही सुंदर विकराल रूप वाली एक बहुत बड़े शेर पर सवार है। जिसके बाद महिषासुर ने अपने सैनिकों से कहा कि उस स्त्री यानी माँ दुर्गा को मेरे पास लेकर आओ। जब सैनिक माँ दुर्गा के पास गए तब माँ दुर्गा ने उन्हें वहां से खदेड़ते हुए कहा कि जाओ महिषासुर को बता दो कि उसकी वध करने वाली स्त्री का जन्म हो चुका है और वह स्वर्ग छोड़कर भाग जाए या तो अपनी मौत के इंतजार करे। जब महिषासुर को यह बात पता चली तो महिषासुर ने वस्का और दुर्मुख को एक विशाल असुरी सेना के साथ युद्ध करने के लिए भेजा। वे सभी असुरी सेना माँ दुर्गा को चारों तरफ से घेर लिया। जिसके बाद माँ दुर्गा ने अपने अठारह हाथों से सभी को पल भर में विनाश कर दिए। ऐसे ही महिषासुर लगातार अपनी सेनाओं को माँ दुर्गा को मारने के लिए भेजता रहा। माँ दुर्गा उनका बार बार अंत कर देती। आखिरकार महिषासुर को माँ दुर्गा से युद्ध करने के लिए माँ दुर्गा के सामने आना ही पड़ा। महिषासुर माँ दुर्गा की सुंदरता को देखकर अपनी विवाह का प्रस्ताव रखा। जिसके बाद माँ दुर्गा ने महिषासुर से कहा कि हे मूर्ख, क्या तुम मुझे नहीं जानते? मैं पूरे ब्रह्मांड की माँ हूँ, संपूर्ण ब्रह्मांड की ऊर्जा हूँ, जिसने तेरा सर्वनाश करने के लिए एक स्त्री के रूप में जन्म लिया है। तेरा अंत अब निकट है, कोई भी ताकत और कोई भी वरदान तुझे मरने से नहीं रोक सकता। ऐसा सुन महिषासुर क्रोधित हो गया और युद्ध करने के लिए जोरदार हुंकार भरी। महिषासुर ने एक से बड़े एक अस्त्र और शस्त्र से वार करता रहा और उसके सैनिक भी माँ दुर्गा के ऊपर हमला कर दिए। यह देख माँ दुर्गा अत्यंत क्रोधित हो गई और एक ही पल में सभी सैनिकों को मार दिया और उनका से एक एक को चुनकर मारने लगा। माँ दुर्गा ने विष्णु जी के गदा से महिषासुर के छाती पर एक जोरदार प्रहार किया। उनका प्रहार इतना शक्तिशाली था कि महिषासुर जमीन पर गिर पड़ा। जिसके बाद माँ दुर्गा ने भगवान शिव के त्रिशूल से महिषासुर के छाती पर प्रहार कर दिए और उनका शेर महिषासुर की छाती को चीर दिया। माँ दुर्गा के त्रिशूल के एक ही प्रहार से महिषासुर की मौत हो गई। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें एंड कमेंट्स करें एंड सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको ऐसा वीडियो हमेशा मिलता ही रहेगा।